स्नैक कैचर राजेश ने खमहरिया स्थित एक खटाल से जहरीले सांप को पकड़ा है। खटाल में सांप देखे जाने की जानकारी संचालक ने राजेश को दी थी, जिसके बाद वे मौके पर पहुँचे और काफी जद्दोजहद के बाद सांप को पकड़ लिया।
स्नेक कैचर राजेश ने अब तक durg जिले के विभिन्न स्थानों से अनेकों जहरीले सांपों को पकड़कर उन्हें सुरक्षित स्थान में छोड़ा है। इसी के तहत खमरिया निवासी रविकांत वर्मा ने अपने खटाल में जहरीले सांप को देखे जाने की सूचना राजेश को दी थी। सांप के निकलने की सूचना मिलते ही राजेश अपने संसाधनों के साथ मौके पर पहुँचे और काफी जद्दोजहद के बाद आखिरकार सांप को पकड़कर उसे प्लास्टिक की बरनी में कैद कर लिया। खटाल में सांप देखे जाने की सूचना ग्रामीणों को मिलने के बाद क्षेत्र में हड़कंप की स्थिति मच गई। पकड़ा गया सांप काफी खतरनाक प्रजाति का बताया जा रहा है। गौरतलब है कि इसके पूर्व स्नेक कैचर राजेश द्वारा durg जिले के विभिन्न शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों से सैकड़ों खतरनाक सांपों को पकड़ा जा चुका है। ये सांपों को पकड़कर उन्हें सुरक्षित स्थानों में छोड़ दिया करते हैं। राजेश ने बताया कि आमतौर पर सांप काटते नहीं हैं, उनसे छेड़खानी या परेशान किए जाने पर ही यह आक्रामक रूप अपनाते हैं। उन्होंने कहा कि सांप देखे जाने पर उनसे संपर्क किया जा सकता है। ग्रैंड ACN news के लिए संजय दुबे।